तो आज हम आपको लेके चल रहे हैं विटकोफ हिल्स की तरफ वहाँ पे एक नेशनल मॉन्यूमेंट है वही हम आपको दिखाना चाहते हैं तो चलिए हमारे साथ हमारे सफर में और इंजॉय कीजिए आप भी और आप अगर नए हैं मेरे चैनल में तो प्लीज सब्सक्राइब मैं चैनल हमारी कोशिश हमेशा यही होगी कि आपको कुछ नया दिखाए जाए तो प्लीज लाइक सब्सक्राइब और शेयर मैं चैनल थैंक यू और में वायर रास्ते में हमने बहुत सारे पेक्स अपने ली थी वही मैं आपको दिखा रही हूं यहां पे और यह जो रास्ता था बहुत वाकिंग डिस्टेंस भी काफी था यहां पे एक टैनल था इस टै कि अला की नजारा था कुछ अला की मौसर के लाइब और इस टैनल में भी हमने खूब इन्जॉय किया और जो बंदा गा रहा था ना उसकी आवाज इतनी घूंज रही थी ना इतना मज़ा आया था कि बहुत क्या खाओं में यहां पे हमने पूरा विटको फिल का पूरा घना रास्ता कवर कर लिया है और हम काफी उचाई में पहुच गए हैं और यहां पे आप शहर देख सकते हैं तो यहां से आप पूरे प्राग का देख सकते हैं पूरे शहर का पूरे पार्ग में अभी कितना सुन्दर नजार आया है द्रिश्य है यहां पर एक सर्मोनियल हॉल भी है जो कि बंद होने की वज़े से हम आपको दिखानी पाई लेकिन आप देखी सकते हैं सारा द्रिश्य जितना भी है 1930 सदी का बहुत ही सुन्दर है कि यह 14 जुलाई 1420 की बात है जब जैन जिसका के नेत्रिफ में हुसाईयों ने कुसीडर्स को हराया था तब ही से जिचका के नाम से जितना भी आसपास का हीरी है वह जिचकोफ के नाम से यहां बुलाया जाता है और यह देखिए आप यहां की कलाकारी देखिए कितनी रिखिए और यहीं शेष्टा भी नजुआए कर रही है यहीं देखिए और हमने यहां पर कुछ पेक्स भी लेए अपनी और अब जैन जिसका कि यह बजन के बरह में बताना चातें हैं यह मूर्ति मैं डिय फ्रें नौ मीटर उची है और यह आप मानेगे शावार के दूनो और इनके सिर का वजन है 105 केजी और तलवार का 110 केजी और कुल वजन आप मानेंगे इसका कितना है 16.5 टान है तो मतलब बहुत ही सुन्दा द्रिश्या हमें देखने को मिला एक नैशनल मॉन्यूमेंट हमें देखने को मिला विटकॉप जीचको विल्स में हूप आपको भी पस कि पूएने हमें देखने को मिला विल्स में की ऊड़ाई देखने के बंके के उहाएंगें। विल्स में हुआवसार से दो झाल विल्सक्ते हैं